Hello friends, welcome back. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं कला संस्कृति मेले और गोम्पा लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट के, ठीक है। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं गोम्पा से, यानी मोनेस्ट्री से। तो गोम्पा लाहौल और स्पीति में कहाँ कहाँ है और कौन सी जगह पे है और कौन सा गोम्पा कौन से जगह पे है वो हम पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं खारदोंग, शानशुर, गेमूर और गुरु घंटाल, ये चार गोम्पा आपके लाहौल में है और ताबो की धांकर ये गोम्पा स्पीति में है। हमने लास्ट वीडियो में भी पढ़ा था कि जब हमने लाहौल स्पीति का स्टार्टिंग किया था वीडियो, तो उसमें हमने पढ़ा था कि जो लाहौल और स्पीति है वो दोनों अलग अलग जगह हैं और इनके जो गोम्पा है वहाँ वो भी अलग अलग हैं। तो लाहौल के गोम्पा खारदोंग, शानशुर, गेमूर और गुरु घंटाल हैं और स्पीति के ताबो की और धांकर हैं, राइट। ताबो की और धांकर गोम्पा स्पीति नदी के किनारे हैं, ठीक है। अब ये नॉर्मल कॉमन सी बात है कि जो स्पीति है वहाँ पे ऑब्वियसली स्पीति नदी ही बहेगी, तो उसके किनारे ताबो की और धांकर गोम्पा है, राइट। और जो गेमूर गोम्पा है जो लाहौल में है वो भागा नदी के किनारे है। की Himachal Pradesh का ऊंचा व बड़ा गोम्पा है, सबसे ऊंचा और बड़ा गोम्पा है की, ठीक है। ताबो गोम्पा विश्व का प्राचीनतम गोम्पा है। तो ये सारी चीजें हमें रिमाइंड रखनी है क्योंकि ताबो, की और गेमूर ये सभी जितने भी हमारे पास गोम्पा इनकी दी गई हैं डिस्क्रिप्शंस और इनकी इंपॉर्टेंस दी गई है, तो ये सारी चीज़ें हमें अपने माइंड में रखनी है क्योंकि ये एग्जाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज धर्म। लाहौल में हिंदू और बौद्ध धर्म दोनों को मानने वाले लोग रहते हैं, ठीक है। तो लाहौल में लाहौल में हिंदू और बौद्ध दोनों धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं, जबकि स्पीति में बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं, ठीक है। सॉरी, एक लाइन बच गई। गेफांग, डाबला और तंग्यूर यहाँ के प्रमुख देवता हैं। तो जो स्थानीय देवता होते हैं वहाँ के, पहाड़ी स्थानीय देवता बोलते हैं जिनको, तो वो है गेफांग, डाबला और तंग्यूर, ठीक है। ये वहाँ के देवता है, स्थानीय देवता है। विवाह। लाहौल में तभागस्टन, तभागस्टन जिसको अरेंज मैरिज बोलते हैं, ठीक है। और वहाँ की जो स्थानीय भाषा है उसमें इसको बोलते हैं मोथे ब्याह, ठीक है। मोथे ब्याह यानी अरेंज मैरिज। और कुनमाई भागस्टन ये कौंची ब्याह यानी जो भाग कर शादी करते हैं उसको बोलते हैं कौंची ब्याह वहाँ की स्थानीय भाषा में, ठीक है। आगे हम त्योहार पढ़ेंगे और मेले।
तो सबसे पहले आता है लदारचा। यह मेला हर वर्ष जुलाई में किब्बर में लगता है, ठीक है। जुलाई के माह में हर वर्ष किब्बर गांव में ये मेला लगता है। और आगे है सिसु मेला। यह जून में शानशुर, जुलाई में गेमूर और अगस्त में गोंदला गोम्पा में लगता है। तो जिस तरह से अलग अलग ये गोम्पा है, वैसे ही अलग अलग टाइम पे ये इनमें लगता है, ठीक है। मेले का नाम एक ही है, लेकिन हर जगह पे वो अलग अलग मंथ, एक एक महीने के गैप के बाद लगता है, राइट। नेक्स्ट है फागली मेला या कुन मेला। तो जो फागली मेला है उसका, जैसे इसके नाम से ही समझ आ रहा है कि फागली मेला जो फागुन मंथ महीना आता है उसके आने की ये बताता है स्टार्टिंग में। जैसे किसी भी मंथ की स्टार्टिंग होती है, फाग मनाते हैं जैसे फाग, तो वैसे ही फागली फागली मेला जब फागुन शुरू होता है उस टाइम इसको मनाया जाता है। और ये फरवरी की अमावस्या को पट्टन घाटी में लगता है। तो लास्ट हमने पट्टन घाटी के भी थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन तो नहीं पढ़ा था ज़्यादा, लेकिन हल्का सा इसके बारे में पढ़ा था कि जो चंद्रभागा घाटी है उसको यमपट्टन घाटी बोलते हैं, तो ये वहाँ पे मनाया जाता है, ठीक है। आगे है पौरी मेला। यह अगस्त में त्रिलोकीनाथ मंदिर में लगता है, ठीक है। पौरी मेला कहाँ लगता है, कौन से मंदिर में? त्रिलोकीनाथ मंदिर में लगता है। और इसमें क्या होता है कि पूरा वर्ष इसमें शुद्ध घी का दीपक जलाया जाता है जो कभी नहीं बुझता है, ठीक है। नेक्स्ट इज हालदा या लोसर। यह त्योहार यह लाहौल का नव वर्ष आगमन का त्योहार है जो दिवाली के जैसा मनाया जाता है, ठीक है। लोसर या हालदा यह लाहौल का नव वर्ष आगमन का त्योहार है। जब नया साल शुरू होता है उस टाइम इसको सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। आगे है आपका लोक नृत्य। तो लोक नृत्य में शेहनी, धूरे और घारफी, ये तीन लोक नृत्य हैं। लेकिन जो घारफी लोक नृत्य है ना वो सबसे पुराना है लाहौल स्पीति का। Oldest dance of Lahaul Spiti is Gharfi. Next is पेय। वहाँ पे पेय पदार्थ कौन कौन से पिए जाते हैं, तो छांग होता है जिसको चावल, जौ और गेहूं से बनाया जाता है, उसको पिया जाता है। और तांडी जो गांव है उसके बारे में थोड़ा सा बताया गया है कि यह गांव तनदेही से उत्पन्न हुआ है। तनदेही मतलब शरीर के देने से या दान करने से। तो इसका मतलब नीचे हम जो लाइंस पढ़ेंगे उसमें आप समझ जाओगे कि तनदेही का मतलब एग्जैक्ट क्या है। यहाँ पर द्रौपदी ने अपना तन छोड़ा था, यानी कि उन्होंने अपना शरीर यहाँ पे छोड़ा था, उनको मृत्यु प्राप्त हुई थी तांडी में, ठीक है।
और ऋषि वशिष्ठ को तांडी में दफनाया गया था। जो ऋषि वशिष्ठ थे उनको दफनाया गया था तांडी में। एंड लास्ट इज तांडी में सूर्य के पुत्र का चंद्रमा की पुत्री से विवाह हुआ था। ठीक है, तो ये तीन पॉइंट्स आपने याद रखने हैं कि द्रौपदी ने अपना शरीर कहाँ छोड़ा था, तांडी में, और ऋषि वशिष्ठ को भी तांडी में ही दफनाया गया है, और तांडी में सूर्य के पुत्र का चंद्रमा की पुत्री से भी विवाह हुआ था। ठीक है, so that's all for today, thank you.